पिपरिया का राए खेडी मामला मुख्य मंतरी सहित ग्रह मंतरी तक पहुँझ गया है सवाल ये उटता है यदी राजस्व के अधिकारी वा जवाबदार खनिस निरिक्षक ने कितनी बार अवैद उत्खन पर जिला खनिस अधिकारी सहित जिला प्रशासन के वरिष अधिकारीो को यहाँ हो रहे अवैद उत्खन को लेकर कितनी बार निरिक्षण कर अवैद उत्खन के संबंद में परतिवेदन दिया है कि यहाँ अवैद उत्खन हो रहा है क्योंकि एक निर्दोश रक्ती की जान चाने के मामले में अब कई सवाल इन जिम्मेदार अधिकारियों की कालिपराली पर भी खड़े हो रहे हैं अधरे से दो पुलिस कर्वियों पर कारवाई करके मामले को ठिंडा कराने का प्रयास किया गया है क्या इस पूरे मामले में सम्मंदित बीट प्रभारी आराई पटवारी साहित खणिश्निदर शक दोशी नहीं है क्या इन जिम्मेदार अधिकारियों को भी एक व्यक्ति की जान जाने के मामले में दोशी माना जा सकता है यह भी बड़ा सवाल है यदि ये जिम्मेदार अधिकारी फूर से ही यहां हो रहे अव्यक्त उत्खरन को लेकर गंभीर रहते तो इतनी बड़ी घटना शायद नहीं होती क्या हमारी जिने के कलेक्टर महोदय साहित पुलिस अधिक्शक महोदय अत्यत गंभीर है उन्हें पूरू में ही यदि इन अधिकारियों ने पहले ही कोई सूचना दी होती तो आज ऐसी सिदी राय खेड़ी में जो हुई शायद नहीं होती इस मामले में जिम्मेदार और जवाबदार अधिकारियों पर भी अब कोई गास गिरेंगी अभी के लिए फिलालत नहीं हमारे साथ खबरों में बने रहने के लिए हमारे चनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब पर ना भूले